मथुरा काशी के बाद अब बदायूं के जामा मस्जिद में शिव मंदिर होने का दावा किया जा रहा है। ये मामला भी अब कोर्ट तक जा पहुंचा है। क्या है ये पूरा मामला और क्यों इस मस्जिद को लेकर इस तरह के दावे किए जा रहे हैं, इन सब पर बात करेंगे आज के इस वीडियो में। नमस्कार, मेरा नाम स्वर्णा और आप देख रहे हैं uncut. वाराणसी के ज्ञानवापी परिसर में शिवलिंग होने के दावे के बाद अब बदायूं की जामा मस्जिद में नीलकंठ महादेव के मंदिर होने का दावा किया जा रहा है। इस संबंध में बदायूं की सिविल कोर्ट में एक याचिका दायर की गई थी, जिसे सिविल कोर्ट ने स्वीकार कर लिया है। अब आप सोच रहे होंगे कि इस मामले की शुरुआत कहां से हुई, तो आपको बता देते हैं कि पिछले दिनों अखिल भारतीय हिंदू महासभा के प्रदेश संयोजक मुकेश पटेल समेत पांच पक्षकारों की ओर से सिविल जज सीनियर डिवीजन बदायूं के कोर्ट में इस मामले को लेकर याचिका दायर की गई थी। याचिका में जामा मस्जिद को राजा महिपाल का किला और नीलकंठ महादेव का मंदिर होने का दावा किया गया था। इस मामले की सुनवाई करते हुए सिविल कोर्ट ने मामला दर्ज करने का आदेश दिया है। मीडिया रिपोर्ट की माने तो याचिका में दावा किया गया है कि बदायूं स्थित जामा मस्जिद परिसर एक हिंदू राजा का किला था। याचिका में ये भी दावा किया गया है कि जामा मस्जिद की मौजूद संरचना नीलकंठ महादेव के एक प्राचीन मंदिर को ध्वस्त करके बनाई गई है। कोर्ट ने इस संबंध में जामा मस्जिद के इंतजामिया समिति, उत्तर प्रदेश सुन्नी वक्फ बोर्ड, उत्तर प्रदेश पुरातन विभाग, केंद्र सरकार, उत्तर प्रदेश सरकार, बदायूं जिला मजिस्ट्रेट और राज्य के प्रमुख सचिव को भी अपना जवाब दाखिल करने को कहा है। 8 अगस्त को दायर की गई इस याचिका की अगली सुनवाई 15 सितंबर को की जाएगी। ये तो था मामला। अब थोड़ा बदायूं के इस जामा मस्जिद के बारे में भी जान लेते हैं, थोड़े से इसके इतिहास को भी टटोल कर देख लेते हैं। तो बदायूं स्थित जामा मस्जिद की खासियत ये है कि ये देश की सबसे पुरानी और सबसे बड़ी मस्जिदों में से एक है। इस मस्जिद में एक समय में तेईस हजार से अधिक लोग एक साथ जमा हो सकते हैं। इसकी नींव शमशुद्दीन इल्तुतमिश ने रखी थी। पंद्रह साल में बनकर तैयार हुई इस मस्जिद का निर्माण उनके बेटे रुकनुद्दीन ने पूरा कराया था। इल्तुतमिश दिल्ली के बादशाह बनने से पहले बदायूं के सूबेदार थे। उन्होंने बदायूं के जामा मस्जिद की बुनियाद सन 1210 में रखी थी। दिल्ली के बादशाह बनने के बाद उनके बेटे रुकनुद्दीन बदायूं के सूबेदार बने और रुकनुद्दीन ने 1225 में मस्जिद का काम पूरा करवाया था। लेकिन अब ये दावा किया जा रहा है कि यहाँ मस्जिद बनने से पहले किला और मंदिर हुआ करता था। इस मस्जिद को लेकर अखिल भारतीय हिंदू महासभा के जिला अध्यक्ष मुकेश सिंह पटेल का कहना है कि उन्हें पता है कि इस जगह मंदिर हुआ करता था। उन्होंने ये भी दावा किया है कि वहाँ मंदिर के अस्तित्व से जुड़े साक्ष्य एक कमरे में मौजूद हैं जो लंबे समय से बंद हैं। उनका कहना है कि अखिल भारतीय हिंदू महासभा की ओर से दायर याचिका में कोर्ट से अनुरोध किया गया कि वह इस मामले को लेकर केस दर्ज करें और सर्वे का आदेश दें ताकि सच सामने आ सके। याचिका में कुछ पक्षकारों का कहना है कि इतिहास की किताबों में इस मस्जिद का उल्लेख है, जिसके मुताबिक इस मस्जिद का निर्माण शमशुद्दीन इल्तुतमिश ने करवाया था।
हालांकि याचिकाकर्ताओं के वकील वेद प्रकाश गुप्ता ने एक मीडिया इंटरव्यू में बताया कि उन्होंने याचिका में राजा का किला होने के सभी साक्ष्य जो हैं वो विस्तार पूर्वक कोर्ट के सामने रखा है। साथ ही मस्जिद परिसर में मंदिर होने के साक्ष्यों का भी पूरे विस्तार से याचिका में उल्लेख किया गया है। लेकिन ऐसा पहली बार नहीं हुआ है। इस साल इस तरह का एक और मामला सामने आया था जब हिंदू संगठनों ने बनारस की ज्ञानवापी मस्जिद के वजूखाने में शिवलिंग होने का दावा किया था, तो वहीं मुस्लिम पक्ष ने उसे वजूखाने का फव्वारा बताया था। मामला सुप्रीम कोर्ट तक जा पहुंचा। सुप्रीम कोर्ट में इस मामले की जो अगली सुनवाई है वो अक्टूबर में होनी है। बहरहाल बदायूं मामले में अगली सुनवाई जो है वो 15 सितंबर को होगी। अब देखना ये होगा कि अखिल भारतीय हिंदू महासभा द्वारा जो दावा किया जा रहा है उस पर कोर्ट की क्या प्रतिक्रिया आती है। जो भी होगा हम आपको बताते रहेंगे। जुड़े रहिए Uncut के साथ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें Uncut को।